Production possibility model. Production possibility model क्या चीज़ है? अगर हम देखें तो हमने अब तक जितनी चीज़ों के बारे में डिस्कस किया उसमें पैदावार का लफ्ज़ बार बार हमारे सामने आ रहा था। तो वो ग्राफ जिसके ज़रिए हम मैक्सिमम आउटपुट, मैक्सिमम पैदावार की प्रोडक्शन की पॉसिबिलिटी को एक्सप्लेन करें, उसे हम कहेंगे प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर या प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी मॉडल। अब ये प्रोडक्शन मॉडल को अगर हम देखें तो ये हमें ग्राफिकल शक्ल में एक पिक्चर क्लियर करता है कि जिसके ज़रिए हम हिसाब किताब लगा सकें कि हमारी इकोनॉमी के मौजूद जो ज़राए पैदावार हैं वो कितने हैं और उन ज़राए पैदावार को इस्तेमाल करते हुए हम ज़्यादा से ज़्यादा किसी भी चीज़ की जो पैदावार है इकोनॉमी की फॉर्म में वो कितनी ले सकते हैं और उसके लिए हमारे पास अवेलेबल टेक्नोलॉजी क्या है, हमारे पास अवेलेबल रिसोर्सेज क्या हैं। और एक सबसे अहम चीज़ जो ये है कि हमने इसके लिए पैदावार के एक, दो, तीन, चार जितने भी ज़राए हैं हम उसको इंक्लूड करेंगे। लेकिन जो आउटपुट की शक्ल में अगर हम देखें तो जो गुड्स हम जिसको कहते हैं, हम सिर्फ दो अशिया की पैदावार को लेकर चलेंगे। और उसके पीछे लॉजिक या रीज़न हमारे पास ये है क्योंकि जब हम ग्राफ बना रहे हैं तो हमारे पास ज़्यादातर ग्राफ टू एक्सिस की शक्ल में होगा, यानी एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस। तो चूँकि एक शय की पैदावार को हम एक्स एक्सिस पे ज़ाहिर कर सकते हैं, दूसरे की पैदावार को हम वाई एक्सिस पे, तो इसलिए इस मॉडल में हम दो अशिया की पैदावार को लेके अपनी पूरी इकोनॉमी की पैदावार के साथ मुंतबिक करके एक्सप्लेन करते हैं। हम अगर अब यहाँ मिसाल के ज़रिए लेकर चलें तो हम देखते हैं कि एक इकोनॉमी के पास जितने रिसोर्सेज हैं अगर हम उनको सम अप करें तो उसके पास लेबर है, उसके पास टेक्नोलॉजी है, उसके पास कैपिटल है, और उन सारे ज़राए को इस्तेमाल करके अब अगर उन्होंने पैदावार बनानी है तो उसको डिसीजन करना है। Here again the economic decision rule आ गया, जिसमें अब देखें तो एक इकोनॉमी में फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के तहत जो उसका एंटरप्रेन्योर है अब उसको डिसाइड करना है कि वो तमाम रिसोर्सेज को लेके क्या अगर वो रोबोट बना सकता है तो तमाम रोबोट पे लगा दे, या वो तमाम रिसोर्सेज को यूटिलाइज करके अगर हम कहें कि पिज़्ज़ा प्रोडक्शन, ये हम एक एग्जांपल दे रहे हैं, आप इसकी जगह किसी भी और हम किसी चीज़ का हिसाब किताब करते हुए किसी दो चीज़ों को हम कह सकते हैं कि हम गुड एक्स या गुड वाई की प्रोडक्शन कर रहे हैं। तो अगर हम देखें तो हम इसको यहाँ पे इस फॉर्म में अगर देखना चाहें तो हम कह सकते हैं कि हम अगर तमाम का तमाम आउटपुट जो मैक्सिमम फॉर्म में एक तरफ लगाएंगे तो हम उस पर कह सकते हैं कि एक वाई एक्सिस बन जाएगा और एक हमारे साथ एक्स एक्सिस होगा। और अगर हम ज़ीरो से चलेंगे तो तमाम रिसोर्सेज ज़ीरो पर हैं, और अगर हम दाएं तरफ को चलते जाएंगे तो हम एक्स एक्सिस को काउंट कर रहे हैं। अगर हम वाई की तरफ जाएंगे तो हम उसके यूनिट्स को काउंट करते चले जाएंगे। और अगर तमाम के तमाम रिसोर्सेज एक्स कमोडिटी पे, जिस पे अगर हम कहें हो सकता है हम पिज़्ज़ा लेके चल रहे हैं, अगर तमाम इस पे लगा दिए जाएं तो वो अपने तमाम रिसोर्सेज के ज़रिए एक कमोडिटी को प्रोड्यूस कर सकता है। और अगर एंटरप्रेन्योर चाहे तो अपने तमाम रिसोर्सेज सिर्फ रोबोट्स की प्रोडक्शन पे लगाए तो वो रोबोट्स को प्रोड्यूस कर सकता है। लेकिन इन दोनों को प्रोड्यूस करने में वो वेरियस कम्बिनेशंस भी बना सकता है। इन दोनों कम्बिनेशंस को बनाते हुए इसका मतलब ये है कि गुड एक्स और गुड वाई या पिज़्ज़ा और रोबोट के दरमियान अब उसको जो डिफरेंट कम्बिनेशंस वो कर सकता है, उन दोनों को हम मिलाते हुए एक ग्राफ अगर ड्रा करेंगे तो वो कहलाएगा प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर। और सादा अल्फाज में हम कहेंगे कि वो तमाम सरमाया जो इकोनॉमी में मौजूद है, लेबर की शक्ल में, कैपिटल की शक्ल में, लैंड की शक्ल में, अब अगर उन तमाम ज़राए को हम इस्तेमाल करते हुए पैदावार की शक्ल में लेके आएँ तो वो मैक्सिमम या ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार जो इन ज़राए के ज़रिए पैदा की जा सकती है, उसे अगर हम एक्सप्रेस करें ग्राफ की शक्ल में तो हम कहेंगे कि वो प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी मॉडल है। अब अगर हम इसको, उसी ग्राफ को हम इस पॉइंट्स की शक्ल में मैं एक्सप्लेन करूं तो हमने इसके ऊपर डिफरेंट पॉइंट्स को एक्सप्लेन किया है और उसमें अगर हम देखें तो हमारे पास कुछ चीज़ें सामने नज़र आ रही हैं, जिसमें अगर आप देखें तो अब इसमें point A, point B, point C and point E, ये वो तमाम पॉइंट्स हैं जो कम्बिनेशन शो करते हैं दो गुड्स की प्रोडक्शन के। अगर हम पॉइंट बी की बात करें तो इस पॉइंट पे हम हिसाब किताब लगाएंगे कि हम नौ यूनिट्स रोबोट्स के प्रोड्यूस कर रहे हैं और दूसरी तरफ अगर हम देखें तो हम कह सकते हैं कि दो यूनिट्स हम पिज़्ज़ा के प्रोड्यूस कर रहे हैं। और इसी तरह पॉइंट सी आएगा तो हम उसके सामने लाइन ड्रा करते हैं और एक उसी के नीचे, तो हम देखते हैं कि ये कम्बिनेशन कितने पॉइंट्स को शो करता है। इसी के साथ मैं अगर एक और पॉइंट यहाँ पे ऐड करना चाहूँ तो हो सकता है कि मैं यहाँ ऐड करूँ, तो हम कहेंगे कि हम इसको इस फॉर्म में कि इतना वाई एक्सिस पे मौजूद रोबोट और एक्स एक्सिस पे मौजूद पिज़्ज़ा का एक गुड कम्बिनेशन बनेगा।
अब अगर हम देखें तो जो पॉइंट डी है वो हमारे इस ग्राफ को, जिसको हम प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर कह रहे हैं, इससे बाहर को जा रहा है और ये इस रेंज के अंदर नहीं आता। तो वो वाला पॉइंट जो हमारी उस रेंज से बाहर होगा उसे हम कहते हैं कि दे आर अनअटेनेबल। वो हम अपने रिसोर्सेज से, कौन से रिसोर्सेज जो आज अवेलेबल हैं, हम उनसे उसको पैदा नहीं कर सकते, प्रोड्यूस नहीं कर सकते। और इस मैक्सिमम लाइन के अंदर वो तमाम पॉइंट्स जो यहाँ अंदर भी मौजूद होंगे, वो तमाम के तमाम पॉइंट्स भी अगर हम कहें प्रोडक्शन हो सकती है, और ये तमाम पॉइंट्स जो प्रोडक्शन में हैं they will be called attainables. और ये अटेनेबल्स का मतलब है कि प्रोडक्शन लेवल जो है वो सोसाइटी का, वो इस लेवल पे भी हो सकता है, वो इस लेवल पे भी हो सकता है और वो इस लेवल पे भी हो सकता है। अब फ़र्क क्या होगा? फ़र्क ये है कि ये जो अंदर मौजूद जितने भी हमारे पास पॉइंट्स ऑफ प्रोडक्शन होंगे दे आर अटेनेबल, बट इनको हम कहेंगे कि दे आर इनएफिशिएंट, क्योंकि इन पे पैदावार ज़रूर हो रही है लेकिन जितने रिसोर्सेज हमारे पास अवेलेबल हैं हम उनको उनकी मैक्सिमम कैपेसिटी और यूटिलाइजेशन के मुताबिक इस्तेमाल नहीं कर रहे। तो इसका मतलब है कि जो हमारे रिसोर्सेज हैं वो अंडर यूटिलाइज हो रहे हैं। और एफिशिएंट पॉइंट कौन से होंगे? वो तमाम पॉइंट्स जो हमारे प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर के कर्व के ऊपर मौजूद होंगे, अगर हम उनको देखेंगे तो हम कहेंगे कि ये हमारे पास वो पॉइंट्स हैं जो हमें एफिशिएंट वे में प्रोडक्शन दे रहे हैं। तो हमारे पास एक और चीज़ जो क्लियर होती है कि हम अगर प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर के रिसोर्सेज जो इकोनॉमी में मौजूद हैं अगर उनको बढ़ा दें, अब ये वाली जो लाइन है ये हमें शो करती है कि वही वाला पॉइंट डी जो पहले हमारे पास अनअटेनेबल में था, अब इस कर्व के तहत वो हमारा अटेनेबल की फॉर्म में मौजूद हो गया है। अब वो अटेनेबल और अनअटेनेबल के तहत अगर देखें तो अब हमने सेंटर में एक नई पार्ट रखा है जिसका मतलब है नाउ अटेनेबल, लेकिन उसी के तहत अगर मैं यहाँ पे एक पॉइंट जी अपना रखूंगी तो उसका मतलब है कि अब जो पॉइंट जी है वो हमारा अब का अनअटेनेबल है। और ये अनअटेनेबल अगर इकोनॉमी इंक्रीज करती है और जीडीपी बढ़ता है और उसके तहत हम ज़्यादा रिसोर्सेज को लेते जाएंगे तो ये भी अनअटेनेबल, हम अगर इसको बढ़ाते जाएंगे तो ये कल को हमारा अटेनेबल हो सकता है। तो इस फॉर्म में अगर हम देखें तो इनएफिशिएंट पॉइंट्स।
Efficient points, attainable points, जो कर्व के अंदर तमाम पॉइंट्स होंगे और कर्व की लाइन के ऊपर वो तमाम अटेनेबल्स, और जो कर्व से बाहर होंगे वो तमाम के तमाम हमारे लिए अनअटेनेबल होंगे।